नमस्कार, स्वागत है आपका Capital TV Bihar के स्पेशल शो चुनावी चौसर में और मैं हूं आपके साथ आत्मजा। बिहार में लोकसभा चुनाव के तीसरे फेज में पांच सीटों पर कल यानी कि सात मई को वोट पड़ने वाले हैं। इनमें से दो सीटें सुपौल और मधेपुरा कोसी क्षेत्र में आती हैं। वहीं अररिया सीमांचल का इलाका है जो कि मुस्लिम बहुल है। झंझारपुर मिथिला का क्षेत्र है और पांचवी सीट खगड़िया है। अब चुनाव के एक दिन पहले लगभग इन सीटों पर मतदाताओं का क्या मूड है अब लगभग क्लियर होता हुआ नजर आ रहा। इन सीटों पर हवा का रुख किधर जा रहा है, कौन मजबूत स्थिति में है, कौन किस पर भारी पड़ रहा है और क्यों भारी पड़ रहा है, यह तमाम बातें अब धीरे-धीरे साफ होने लगी है। तो आइए इस वीडियो में हम सबसे पहले तीन सीटों के बारे में जानते हैं जिसमें कि सुपौल, मधेपुरा और अररिया शामिल है। तो आइए शुरुआत सुपौल सीट से करते हैं। सुपौल में इस बार लालू प्रसाद यादव ने दो प्रयोग किए हैं। पहला, कांग्रेस की जगह राजद के उम्मीदवार को मैदान में उतारा है। पिछले तीन चुनाव से यहां कांग्रेस की रंजिता रंजन चुनाव लड़ते आ रही थी। दूसरा, अब तक ओबीसी बहुल इस सीट पर मुकाबला भी इन्हीं के बीच होता था। लालू यादव ने इस बार दलित उम्मीदवार को मौका दिया। राजद ने चंद्रहास चौपाल को यहां से मैदान में उतारा है, जबकि जदयू ने अपने सीटिंग सांसद दिलेश्वर कामत पर ही भरोसा जताया। ऐसे में अनारक्षित सीट पर मुकाबला दलित वर्सेस ओबीसी का हो गया है। वहीं अगर जानकारों की माने तो सुपौल वही जीतेगा जो पिछड़ा वोट साधेगा। यहाँ हर चुनाव में OBC, EBC voters game changer साबित होते हैं और इसी का फायदा पिछले दो चुनाव से एनडीए को मिल रहा है। इनकी गिनती मुख्य रूप से nitishkumar के कोर वोट बैंक के रूप में होती है। दलित कार्ड का लाभ यहाँ इंडिया गठबंधन को जमीन पर ज्यादा मिलता हुआ नजर नहीं आ रहा। वहीं सुपौल में हवा का रुख एनडीए कैंडिडेट की तरफ ज्यादा मालूम पड़ता है। इसके कुछ कारण भी है। पहला कि जातीय गोलबंदी में जदयू का आगे होना। जी हां, सुपौल में लालू प्रसाद यादव ने भले दलित कार्ड चला हो, लेकिन इसका फायदा उन्हें ज्यादा नहीं मिल रहा। चंद्रहास चौपाल के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी है। दूसरी तरफ लालू के कोर वोट बैंक में भी जदयू यहां सेंधमारी करती हुई नजर आ रही है। वहीं सीट को लेकर पॉलिटिकल एक्सपर्ट का मानना है कि बिजेंद्र यादव की छवि सुपौल में एक बड़े नेता की है। सुपौल से अभी तक वे अपराजित रहे। जो यादव इस बार लालू यादव के साथ इंटैक्ट है, वो बिजेंद्र यादव के कारण बड़ी संख्या में जदयू के साथ भी हैं। सुपौल में यादव की आबादी लगभग तीन लाख से ज्यादा है। इसके अलावा ओबीसी की अगर बात करें तो धानुक और मेहता यहाँ निर्णायक भूमिका में है। इनको nitishkumar का कोर वोट बैंक भी माना जाता है। दिलेश्वर कामत भी इसी जाति से आते हैं। इस कारण यह पूरी तरह एनडीए के साथ गोलबंद है, जबकि दलित और सवर्ण वोटर्स भी एनडीए के साथ ही मजबूती से खड़े दिखाई दे रहे हैं। इस लिहाज से देखें तो यहाँ जातीय गोलबंदी में एनडीए बाजी मारती हुई नजर आ रही है। दूसरा कारण यह है कि सुपौल की गलियों में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव या सीएम nitishkumar से ज्यादा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की चर्चा है।
जाति लाइन से ऊपर उठकर लोग पीएम पद के लिए मोदी की बात करते नजर आ रहे हैं। कुल मिलाकर अभी अगर इस सीट की बात करें तो इस बार सुपौल में मुकाबला काफी टफ है। किसी भी गठबंधन की राह यहां आसान नहीं है, चाहे वह एनडीए हो या इंडिया, दोनों के बीच कड़ा मुकाबला है। इस बार नतीजे का अंतर जो है वह भी बेहद कम हो सकता है और मुकाबला भी बेहद दिलचस्प होगा। लेकिन फिर भी यह कहना गलत नहीं है कि कहीं ना कहीं एनडीए इस सीट पर महागठबंधन से आगे है। अब दूसरी सीट मधेपुरा की बात करें तो मधेपुरा में सबसे ज्यादा आबादी यादवों की है। आंकड़ों की माने तो यहाँ 22 से 24 फीसद यादव की आबादी है। यादवों के बाद यहाँ मुस्लिम की आबादी लगभग 15 से 16 प्रतिशत है। इसके बाद लगभग 15 फीसद आबादी दलित की है। वहीं अगर सवर्णों की बात करें तो भूमिहार, ब्राह्मण, राजपूत और कायस्थ को मिलाकर कुल आबादी लगभग 15 प्रतिशत है। मधेपुरा में एनडीए की तरफ से जदयू के उम्मीदवार दिनेशchandrayadav है। वहीं महागठबंधन की तरफ से राजद के टिकट पर kumar chandradeep चुनावी मैदान में है। लेकिन यहाँ भी मोदी के नाम पर ही वोट की बात कही जा रही है। हालांकि इस सीट पर दिनेशchandrayadav को लेकर एंटी इनकम्बेंसी भी देखने को मिल रही है, लेकिन बावजूद इसके नरेंद्र मोदी और nitishkumar के नाम पर इन्हें वोट पड़ने की संभावना ज्यादा है। अब अररिया की बात करें तो अररिया के चुनावी मैदान में इस बार कुल 9 प्रत्याशी मैदान में हैं, लेकिन यहाँ टक्कर दो ही दलों के बीच है। एनडीए की तरफ से भाजपा के प्रत्याशी प्रदीप कुमार सिंह, वहीं इनके सामने इंडी गठबंधन से राजद के उम्मीदवार मोहम्मद शहनवाज आलम है। मुस्लिम यादव समीकरण के सहारे राजद 2014 लोकसभा चुनाव और 2018 में हुए उपचुनाव की तरह बड़ी जीत हासिल करने की जुगत में लगी है। बता दें 2014 के चुनाव में राजद के मोहम्मद तस्लीमुद्दीन ने बड़ी जीत दर्ज की थी। उन्हें चार लाख सात हजार नौ सौ अठहत्तर वोट मिले थे, जबकि भाजपा प्रत्याशी प्रदीप कुमार सिंह को दो लाख इकसठ हजार चार सौ चौहत्तर वोट ही मिले थे। 2019 में बीजेपी ने इस सीट में सेंधमारी की और प्रदीप सिंह चुनाव जीत गए। पिछले चुनाव में इन्हें छह लाख अठारह हजार चार सौ चौंतीस वोट मिले थे। इस सीट पर प्रदीप सिंह की यह दूसरी जीत थी। इससे पहले तो 2009 के लोकसभा चुनाव में वो जीत चुके थे। अब वर्तमान में हवा का रुख भाजपा के इस प्रत्याशी की ओर ही है। प्रदीप अररिया से तीसरी बार सांसद बन सकते हैं, ऐसा कुछ लोगों का कहना है। अररिया में भीतरघात की भी संभावना है, लेकिन कुछ रिपोर्ट्स की माने या फिर वहाँ के कुछ लोकल लोगों की से बात करने की हमने कोशिश की तो उनका कहना है कि जो मुस्लिम है वो कहीं ना कहीं राजद को वोट देने की बात कर रहे हैं। उनका साफ कहना है कि नहीं, जो रोजगार देगा उसको वोट देंगे। वहीं कुछ लोगों का कहना है कि इस सीट पर भाजपा का पलड़ा भारी है। लेकिन आपको बता दें कि इस सीट पर भाजपा हिंदुत्व तो दूसरी तरफ विपक्ष एमवाई समीकरण के तहत चुनाव में उतरी थी। दोनों दलों ने एक दूसरे के वोटर्स को तोड़ने का काफी कोशिश भी किया। यहाँ चुनाव आते आते धर्म के आधार पर लोग बट गए। यही कारण है कि चुनाव में यहाँ अभी तक कोई स्थानीय समस्या मुद्दा ही नहीं बन पाया।
बस धर्म ही और जाति को अहम मुद्दा बनाया गया है। तो ऐसे में देखने वाली बात यह है कि एक तरफ जहां राम मंदिर बनकर तैयार हो गया है, वहीं दूसरी तरफ जो मुस्लिम्स हैं उनका झुकाव कहीं ना कहीं लालू प्रसाद यादव की तरफ है। तो अररिया का मुकाबला भी कहीं ना कहीं काफ़ी दिलचस्प होता हुआ नजर आ रहा है और इस सीट को लेकर अभी भी कुछ भी कहना काफ़ी मुश्किल है। यह सीट को लेकर कहा जा सकता है कि अभी भी दोनों उम्मीदवारों के बीच कांटे की टक्कर है। तो देखने वाली बात यह होगी कि आने वाले समय में यहाँ की जनता किसे ज़्यादा वोट करती है। लेकिन कुल मिलाकर अगर तीनों सीट की बात करें तो कहीं ना कहीं एनडीए भी आगे चल रही है, महागठबंधन के लोग भी आगे चल रहे हैं। तो आपको क्या लगता है कि तीनों सीट पर कौन से उम्मीदवार आगे चल रहे हैं और किसकी जीतने की संभावना ज़्यादा है? आप कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करें और आगे के तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे हमारे साथ। देखते रहे Capital TV Bihar. धन्यवाद।